तो दोस्तों इंडिया में फूर्थ में से नौन इसेंशनल चीजों की सेल ओफलाइन और ओनलाइन शुरू कर दी गई है हाला कि लोकडाउन अभी दो हपते के लिए बढ़ा दिया गया है यानि कि 17 मही तक लोकडाउन रहेगा तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी चीज़े आप ओनलाइन और ओफलाइन बाय कर पाएंगे तो वीडियो का एंड तक चरूर देखें इसकिप ना करें और अगर आप अमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बैलाइकन को चरूर दबाएं तो दोस्तो जैसा कि आप सभी को पता है कि लोगडाउन 17 मही तक इंक्रीज कर दिया गया है इसके लावा कुछ अगों पर गाइडलाइन्स फोलो करते हुए रिटेलर्स भी शॉप ओपन कर पाएंगे तो आप कोई भी स्मार्टफोन, टीवी, फ्रीज, लैप्टप, ओनलाइन और ओफलाइन भी ले सकते हैं बट कार में सिर्फ ड्राइवर और एक पेसेंजर ही अलाव होगा रेड जोन में कैप्स और टेक्सी ज नहीं चला सकते हैं वही आईटी कंपनीस में भी अब ओफिस को 50% वर्कफोर्स के साथ ग्रीन और और ओरेंज जोन में खोल सकते हैं और 33% कैपसिटी के साथ रेड जोन में भी खोल सकते हैं बात करें स्मार्टफोन मार्केट की तो लोकडाउन रिलेक्सेशन के बाद अब फ्लिपकाट और रेमेजन पर भी सेल स्टार्ट हो जाएगी जोकि एलेक्ट्रोन आइटम की होगी जिसमें की आप टीवी एसी फ्रीज फैन कुलर लैप्टॉप जैसी नौन इसेंसल चीजों को खरीद सकेंगे और उसके बाद स्मार्टफोन की सेल भी स्टार्ट होगी जिसमें की काफी फोनस पर तो अभी से प्राइस कट हो गई है जैसे की सेमसंग और वीवो तो किनी किनी स्मार्टफोन में कितना प्राइज डाउन हुआ है इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना सकता हूं अगर आप नीचे कमेंट करते हैं तो और अगर आप लोग किसी न्यूव फोन का वेट कर रहे हैं तो नेक्स्ट वीक में हमें रियल्मी, मोटरोला, शाउमी और वीवो कंपनी के फोन लाँच देखने को मिल सकते हैं जिसमें की रियल्मी, नार्जो सीरिज, शाउमी, मीटैन, एंड वीवो, वी 90 लाँच होंगे तो किलियरली में मन्त काफी बीजी रहने वाला स्मार्टफोन ब्रैंड्स के लिए क्योंक आपसे एक और नए उडियो में तब तक लिए टेक क्यानन कोट बाई